बच्चों welcome to video lecture number three of day nine. ये डे नाइन का थर्ड वीडियो लेक्चर है, ठीक है। इसमें हम लोग स्टार्ट क्या करने जा रहे हैं? पार्शियल फ्रैक्शन। क्या हमारा topic? Partial fraction. Partial fraction में हम लोग क्या करते हैं? सबसे पहली बात देखो, इसको तुम देखो ध्यान से, इन सबको के फॉर्म को देखो किस फॉर्म में लिखा हुआ है, सिर्फ डिनोमिनेटर देखना है। सबसे पहली बात, दो बात को ध्यान में रखो। सबसे पहली बात कि पार्शियल फ्रैक्शन हम लोग रैशनल फंक्शन का करते हैं। किसका करते हैं? रैशनल फंक्शन का। ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर वन। दूसरी बात कि कभी भी अगर रैशनल फंक्शन इम्प्रॉपर फॉर्म में हो, इम्प्रॉपर फॉर्म बोलने का मतलब क्या है कि अगर न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर की डिग्री के या तो इक्वल हो या तो न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर की डिग्री से ग्रेटर हो। मतलब ये फॉर्म हो गया, न्यूमरेटर की डिग्री ऑफ डिग्री ऑफ ऐसे लिख लो। ये दो बात ध्यान में रखना। पहला क्या बोला मैंने कि पार्शियल फ्रैक्शन हम किसे देख के करते हैं? पार्शियल फ्रैक्शन हम डिनोमिनेटर को देख के करते हैं। दूसरी बात कि अगर तुम्हें डिग्री न्यूमरेटर की ये ग्रेटर देन इक्वल्स टू मिल जाए डिग्री डिनोमिनेटर से, तो ये कैसा फंक्शन हो जाएगा? ये हमारा इम्प्रॉपर फंक्शन हो जाएगा, इम्प्रॉपर रैशनल फंक्शन हो जाएगा। तो इम्प्रॉपर रैशनल फंक्शन के लिए हम क्या करते हैं? न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करके उसे प्रॉपर रैशनल फंक्शन में कन्वर्ट करते हैं। फिर क्या करते हैं हम लोग? फिर आगे का काम करते हैं। ये बात समझ में आ रही है ना? तो सबसे पहली बात क्या करेंगे कि तुम इन इन सबको देखो ध्यान से। ये हमारा क्या है? सबसे पहली बात कि सभी जितने भी ये जो फाइव टाइप्स के जो रैशनल फंक्शन गिवन है ना, ये सभी प्रॉपर रैशनल फंक्शन है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि सिर्फ हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन डिनोमिनेटर को देख के करते हैं। यहाँ पे जो डिनोमिनेटर में क्या है, दो लीनियर फैक्टर दे रखा है। इसको तुम ऐसे भी बोल सकते हो, दो नॉन रिपीटिंग लीनियर फैक्टर दे रखा है, तो उसका पार्शियल फ्रैक्शन कैसे होगा? ऐसे। यहाँ पे क्या एक ही रिपीट, एक ही लीनियर फैक्टर है बट वो रिपीटिंग है, तो उसका पार्शियल फ्रैक्शन कैसे होगा? ऐसे होगा। मतलब कि जो भी रिपीटिंग लीनियर फैक्टर होगा ना, मान लो कि अगर यहाँ पे पावर थ्री होता, सपोज that यहाँ पे पावर थ्री होता, तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा क्या ऐड हो जाता, c upon x minus a का होल क्यूब। अगर मान लो यहाँ पे पावर फोर होता तो एक्स्ट्रा क्या ऐड हो जाता, d upon x minus a पे पावर फोर, ऐसे ऐड हो जाता। समझ में आ रही है बात क्या बोल रहा हूँ? तो कहने का ये मतलब है आपको कि हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन किसे देख के करते हैं, यहाँ हमारे पास है, तो ये पावर टू है इसका, यहाँ पे पावर टू है तो ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बच्चे क्या है, फिर अगेन तीन आ, क्या है हमारे पास, लीनियर नॉन रिपीटिंग फैक्टर, तीन लीनियर फैक्टर है, कोई भी फैक्टर रिपीट नहीं कर रहा है, तो बस इसका पार्शियल फ्रैक्शन ऐसे करते हैं। अभी तक जो भी हम लोग कांस्टेंट ले रहे हैं सभी ए बी सी क्या हमारा कांस्टेंट है, यहाँ पे ए बी सी क्या हमारा कांस्टेंट है। अब ये वाला केस देख लो, इसमें एक तो लीनियर फैक्टर है और एक रिपीटिंग है, एक लीनियर एक रिपीटिंग है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका पार्शियल फ्रैक्शन निकालेंगे रिपीटिंग का। तो रिपीटिंग के लिए क्या करेंगे, क्या बोला मैंने, एक तो आ जाएगा x minus a, x minus a का होल स्क्वायर, और ये तो नॉन रिपीटिंग है, उसके लिए एक और टर्म आ जाएगा एक्स माइनस बी। अगर यहाँ पे थ्री होता तो एक टर्म इसमें और ऐड हो जाता, d upon x minus a का होल क्यूब, ऐसे ऐड हो जाता, ठीक है। यहाँ तक आ रही है बात समझ में। उसके बाद क्या है, ये वाला चीज़ देख लो, यहाँ पे एक लीनियर एक क्वाड्रेटिक है, तो लीनियर के लिए तो ये वाला आ जाएगा टर्म, क्वाड्रेटिक के लिए क्या होगा, और ये जो क्वाड्रेटिक है इसको तुम फर्दर लीनियर में कन्वर्ट नहीं कर सकते हो, मतलब ये क्वाड्रेटिक है लीनियर में नहीं कन्वर्ट होगा, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, जब भी क्वाड्रेटिक ऐसे लिखेंगे और न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा बी एक्स प्लस सी, इस बार न्यूमरेटर में एक लीनियर फैक्टर आ जाएगा, न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा एक लीनियर फैक्टर, ठीक है। इसको बोल रहा है क्या, इसको बोल रहा है कि इंटीग्रेट करो। तो सबसे पहली बात क्या है, देखती है हमारे दिमाग में क्या आ गया कि ये तो एक इम्प्रॉपर रैशनल फंक्शन है, तो इम्प्रॉपर रैशनल फंक्शन है तो क्या करेंगे, पहले इसे प्रॉपर रैशनल फंक्शन में कन्वर्ट करेंगे। कैसे करेंगे, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करके। तो यहाँ पे हमने कर दिया x to the power four minus two x square. चलो इसको पहले इंटीग्रांड को सॉल्व करते हैं। यह है ना हमारा integrand, x to the power four minus two x square plus four x plus one upon x cube minus x square minus x plus one. इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको बच्चे हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वन और प्लस का ये क्या लिख सकते हैं, कर लेना डिवाइड, ये आ जाएगा x cube minus x square minus x plus one, ये आ जाएगा। अब ये हो गया एक्स प्लस वन और यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर एक्स और ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस वन। तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन और प्लस का फोर एक्स और ये क्या हो जाएगा एक्स माइनस वन का whole square x plus one, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें तो कोई पार्शियल फ्रैक्शन लगाना नहीं है, इसमें पार्शियल फ्रैक्शन लगाना है तो उसको बाहर निकाला हमने, क्या लिखा four x upon x minus one का whole square into x plus one, ऐसे लिख लिया। अब ये तो रिपीटिंग लीनियर फैक्टर है, तो इसके लिए क्या आएगा partial fraction a upon x minus one, फिर क्या होगा b upon x minus one का होल स्क्वायर प्लस क्या होगा c upon x plus one, ऐसे आ जाएगा ना। अब इसको तुम क्या लिख सकते हो, इसमें एलसीएम ले लो, एलसीएम क्या होगा एक्स माइनस वन का whole square into x plus one, यहाँ पे क्या हो जाएगा ए और यहाँ पे क्या हो जाएगा x plus one x minus one, x plus one x minus one, x minus one plus b, x minus one का होल स्क्वायर है तो ये हो जाएगा x plus one plus c, x plus one है तो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, ऐसे आ जाएगा।
और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये four x upon x minus one का होल स्क्वायर और ये एक्स प्लस वन ऐसे हो जाएगा, ठीक है। दोनों साइड से डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से क्या आ जाएगा, four x is equals to a times x plus one और ये एक्स माइनस वन और plus b x plus one और प्लस का सी एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर ऐसे आ गया। अब बच्चे तुम करना क्या, हमें ए बी सी का वैल्यू निकालना है। एक काम तो ये कर सकते हैं कि इसको आंख बंद करके मल्टीप्लाई कर दें अंदर, फिर यहाँ पे क्या होगा, एक एक्स स्क्वायर का टर्म बनेगा, एक एक्स का टर्म बनेगा, एक कांस्टेंट टर्म बनेगा। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से हम लोग एक्स स्क्वायर एक्स और कांस्टेंट को इक्वेट कर दें तो वहाँ से ए बी सी का वैल्यू आ जाएगा। दूसरा काम क्या कर सकते हैं, हमने इसको ऐसे देखा कि पहले फर्स्ट टर्म को देखा और सेकंड टर्म को देखा और थर्ड टर्म को देखा, तो हमें क्या मिला ये, अच्छा ये बात समझ में आ रही है, ये तो एक आइडेंटिटी है, ये क्या हमारा आइडेंटिटी है। इसका मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में अगर हम एक्स का सेम वैल्यू रखें तो ट्रू होगा, मतलब रिजल्ट ट्रू मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या होगा, सेम आएगा। अब हमने देखा कि फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म में एक्स प्लस वन वाला टर्म कॉमन है, फिर हमने देखा कि फर्स्ट टर्म और थर्ड टर्म में एक्स माइनस वन वाला टर्म कॉमन है। तो देखो हम लोग एबीसी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, आइडेंटिटी है तो देखा कि इसमें और इसमें कौन सा टर्म कॉमन है, एक्स प्लस वन, तो यहाँ पे हमने पुट कर दिया एक्स प्लस वन को जीरो, तो एक्स का value minus one, minus one डाल दिया दोनों साइड, तो क्या होगा फोर इंटू माइनस वन, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म तो कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक्स की जगह हमने क्या पुट कर दिया तो हमें क्या मिल जाएगा सी, और यहाँ क्या मिल जाएगा माइनस वन माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस टू का होल स्क्वायर, तो यहाँ से सी की वैल्यू हमें क्या मिल गई माइनस वन, तो डायरेक्ट हमें सी का वैल्यू माइनस वन मिल गया। फिर हमने देखा कि फर्स्ट और सेकंड टर्म में कौन सा कॉमन है, फर्स्ट और थर्ड में कौन सा कॉमन है, एक्स माइनस वन, तो यहाँ हमने पुट कर दिया x is equals to one. अब अगर हमने एक्स का वैल्यू वन पुट किया तो लेफ्ट हैंड साइड में वन, ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, ये भी टर्म जीरो हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा बी वन प्लस वन ऐसे आ जाएगा ना। तो यहाँ से बी का वैल्यू क्या मिल जाएगा, two b is equals to four, तो यहाँ से बी का वैल्यू हमें क्या मिल जाएगा, बी का वैल्यू टू। हमने सी का वैल्यू निकाल लिया, हमने बी का वैल्यू निकाल लिया, अब ए का वैल्यू निकालना है, तो ए का वैल्यू निकालने के लिए बहुत सिंपल, एक्स का वैल्यू जीरो डाल दो, तो एक्स का वैल्यू अगर जीरो डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे जीरो डालोगे तो क्या हो जाएगा, a into one into minus one, यहाँ पे वन, यहाँ पे माइनस वन, और बी यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस सी, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस वन का होल स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा माइनस ए, बी का वैल्यू हमें पता है टू और सी का वैल्यू हमें पता है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा a is equals to one, A B C का वैल्यू मिल गया। अब बस इंटीग्रेट कर दो। अब हमारे पास फाइनल फंक्शन क्या था, x square minus two x square plus four x plus one upon x cube minus x square minus x plus one d x, ये था ना। इसको हमने क्या लिखा था, एक्स प्लस वन प्लस क्या लिखा था, ये लिखा था टर्म ना।
सॉरी ये फोर एक्स को ये वाला टर्म लिखा था, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ये आ जाएगा और डी एक्स यहाँ पे आ जाएगा डी एक्स। अब इसको अलग अलग कर लेते हैं, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा x plus one d x, और ए बी सी का वैल्यू निकाल के अलग अलग इंटीग्रल कर देते हैं। ए का वैल्यू वन है तो ये हो जाएगा x minus one d x, और बी का क्या है टू है तो टू बाहर निकाला, ये क्या हो जाएगा one upon x minus one का होल स्क्वायर, और सी का वैल्यू क्या निकाला माइनस वन, तो minus one upon x plus one d x. अब तो ये बिल्कुल सिंपल हो गया। एक्स प्लस वन का इंटीग्रल क्या होगा, ये x square by two plus x, इसका क्या होगा L N mod of x minus one plus का टू, ये क्या हो जाएगा, इसमें x to the power n का फॉर्मूला लगेगा, तो एक्स माइनस वन पे power minus two plus one upon minus two plus one और minus L N mod of x plus one, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है ना, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब आते हैं हमारा जो नेक्स्ट क्या है, अच्छा सम एडवांस इंटीग्रल। अब ये टॉपिक देख लो, यहाँ पे ये भी का, काफ़ी काम का चीज़ है। अब जैसे टाइप वन, टाइप वन अभी तक जो था ये सब मतलब मान के चलो ये बोर्ड वोर्ड था, मतलब ऐसे ही करते हैं बोर्ड में, अभी तक कोई हमने बहुत कुछ नहीं देखा, मतलब बहुत कुछ देखा, मतलब अब ये सब इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, ध्यान से सुनना। सम एडवांस इंटीग्रल में क्या है, टाइप वन डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक, डिनोमिनेटर के रूट में क्वाड्रेटिक, फिर न्यूमरेटर में स्क्वायर रूट उसके अंदर क्वाड्रेटिक, डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक, डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट उसके अंदर क्वाड्रेटिक, फिर न्यूमरेटर में स्क्वायर रूट उसके अंदर क्वाड्रेटिक। करेंगे क्या, सब में एक ही काम करेंगे, क्वाड्रेटिक को परफेक्ट स्क्वायर में क्या करेंगे, कन्वर्ट कर देंगे। क्वाड्रेटिक है ना, उसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट कर देंगे, सॉल्व हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। जैसे ये देख लो, इसके वो हमें परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, रूट अंडर क्या है हमारे पास, nine plus eight x minus x square d x. तो परफेक्ट स्क्वायर में बच्चे कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, स्क्वायर रूट के अंदर से माइनस कॉमन ले लेंगे तो x square minus eight x minus nine हो जाएगा ये, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन कर दिया, अब क्या करेंगे, एक्स का कॉफिशिएंट माइनस फोर, तो माइनस फोर के स्क्वायर को ऐड और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, plus four square minus four square minus nine d x, ऐसे हो जाएगा ना। तो ये क्या हो जाएगा, one upon root under minus, ये क्या हो जाएगा, ये हमारा बन जाएगा, यहाँ से क्या बन जाएगा, ये आ जाएगा एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर और सोलह नौ पच्चीस तो माइनस फाइव का होल स्क्वायर, ऐसे बन जाएगा।
तो ये हो जाएगा one upon five square minus x x minus four का होल स्क्वायर। ये कुछ नहीं किया, परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट किया। अब ये किसका फॉर्मूला है, sine inverse x upon a plus c का। तो यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स का काम क्या कर रहा है, एक्स माइनस फोर, ए का काम क्या कर रहा है, फाइव प्लस का सी, आंसर हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट टाइप हमारा टाइप टू में है integration of the type this. तुम्हें याद रखना है, कैसे याद रखना है, ऊपर में लीनियर, ऊपर में लीनियर, नीचे में क्वाड्रेटिक, ऊपर में लीनियर, नीचे में क्वाड्रेटिक, स्क्वायर रूट के अंदर, फिर लीनियर इंटू क्वाड्रेटिक, और ये क्वाड्रेटिक है स्क्वायर रूट के अंदर। ये तीनों फॉर्म याद रखना है। इसमें हम हर बार क्या करते हैं कि जो हमारा लीनियर फंक्शन है ना, उसको क्या बोलते हैं, ए इंटू डेरिवेटिव ऑफ जो क्वाड्रेटिक फंक्शन होता है उसका डेरिवेटिव प्लस बी। पहले तो फॉर्म याद रखना है, ये तीनों फॉर्म, ये फॉर्म, ये फॉर्म, ये फॉर्म। फिर लीनियर को हम क्या बोलते हैं, a into derivative of quadratic plus का बी। ठीक है, तो ये क्या होगा, सेम हमें दिख रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, एक्स माइनस फाइव, ये लीनियर को हमने क्या बोला, a into derivative of d d x of किसका, जो स्क्वायर रूट के अंदर है, क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और प्लस बी आ जाएगा। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, a two x plus one plus b, यहाँ पे एक्स माइनस फाइव। अब यहाँ पे टू ए किसके इक्वल होगा, वन के। टू ए किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट क्या आ रहा है, टू ए, यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट क्या है, वन, तो टू ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन, एंड कांस्टेंट यहाँ पे क्या आ रहा है, ए प्लस बी, तो ए प्लस बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, minus five, a plus b हमारा माइनस फाइव, तो यहाँ से ए का वैल्यू हो गया वन बाई टू, एंड यहाँ से ए क्या हो जाएगा, one by two plus b is equals to minus five, तो यहाँ से बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, बी का वैल्यू माइनस फाइव, यहाँ से हमें बी का वैल्यू क्या मिला, minus five minus one by two minus eleven by two, ऐसे मिल गया। बस अब इंटीग्रेट कर दो, यही था ना हमारे पास, x minus five root under x square plus x d x, ऐसे था। तो इसको हमने क्या बोला, इंटीग्रल एक्स माइनस फाइव को क्या बोला, ये बोला ना एक्स माइनस फाइव इसके इक्वल है ना, ए और बी का वैल्यू भी पुट कर दो, ए का वैल्यू क्या है वन बाई टू और यहाँ पे क्या है टू एक्स प्लस वन, और बी का वैल्यू क्या है माइनस इलेवन बाई टू, और यहाँ पे इंटीग्रल क्या हो जाएगा root under x square plus x d x, ऐसे हो जाएगा। अलग अलग कर लो तो ये हो जाएगा one by two integral two x plus one root under x square plus x d x, और ये हो जाएगा माइनस इलेवन बाई टू बाहर, और यहाँ पे root under x square plus x d x, ऐसे हो जाएगा। इसमें तुम क्या करो, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स इसको टी मान लो, ये सॉल्व हो जाएगा पूरा, और इसको क्या करो परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट कर दो।
ये तो यार इजी है, परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट कर दो। हाँ, एक रास्ता और होता है, अगर मान लो कि तुम्हें याद नहीं है ना, जैसे ये वाला फॉर्म तुम्हें याद नहीं आ रहा है क्या करना था, तो एक काम और हम कर सकते हैं। कौन सा काम वो बताता हूँ। जैसे ये हमारे पास है ना function integral x minus five और रूट अंडर क्या हमारे पास x square plus x d x, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, रहने दो, फिर दो दो मेथड है ना, कंफ्यूज कर जाओ तुम, तो बस यही याद रखो, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइप में आ जाओ, ये टाइप वन हो गया, टाइप टू, अब टाइप थ्री में आ जाओ। इसमें हमारे पास क्या है, इंटीग्रेशन बाय ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन। पहला फॉर्म क्या है, ये फॉर्म, इसको देखो, इसको देखो और इसको देखो। इन तीन इंटीग्रेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, देखो पहले के न्यूमरेटर में क्या है, कुछ नहीं, दूसरे के न्यूमरेटर में क्या, कुछ नहीं, कुछ नहीं का मतलब वन है, और डिनोमिनेटर में क्या है, साइन स्क्वायर एक्स और यहाँ कॉस स्क्वायर एक्स है। अब तीसरे में क्या है, a sine square x cos square x भी, और एक साइन एक्स कॉस एक्स का भी टर्म है, स्मॉल ए बी सी के हमारा कांस्टेंट है। तो इन तीनों टाइप्स के न्यूमरेटर, ये तीनों टाइप्स के इंटीग्रल के लिए हम क्या करेंगे कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को किससे डिवाइड करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम डिवाइड करेंगे कॉस एक्स से। कॉस एक्स से काम नहीं चलेगा, कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करेंगे। उसके बाद टेन एक्स को टी पुट कर देंगे। समझ में आ रही बात? न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को किससे डिवाइड करेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स से, उसके बाद टेन एक्स को टी पुट कर देंगे। सेकेंड फॉर्म में देख लो, यहाँ पे ए प्लस बी, इस पे सब पे लीनियर पावर है, सब पे साइन एक्स और कॉस एक्स पे पावर वन है। तो इसके लिए तुम्हें क्या करना होगा कि ये जो साइन एक्स है ना, इसको तुम्हें टेन के टर्म में लिखना होगा। तो साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, साइन टू एक्स का फॉर्मूला टेन के टर्म में क्या होता है, two tan x upon one plus tan square x, ऐसे होता है ना, one plus tan square x. तो साइन एक्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, साइन एक्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two tan x by two upon one plus tan square x by two, one plus tan square x by two. इस केस में हमें करना क्या है, साइन एक्स को कॉस एक्स को हमें इस किस फॉर्म में रखना है, टेन एक्स के टर्म में। तो यहाँ पे कॉस एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, टेन एक्स के टर्म में, one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two, formula use करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद फिर tan of x by two को टी मानेंगे तो सॉल्व होगा। यहाँ तक I hope बात समझ में आ रही होगी। थर्ड में देखते हैं, सॉरी, इसमें क्या है, न्यूमरेटर देख लो और डिनोमिनेटर देख लो, साइन और कॉस सब पे पावर वन है, ठीक है, a cos x b sine x plus c, L cos x m sine x plus n, ऐसे दे रखा है। तो इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, न्यूमरेटर को क्या लिखते हैं, a into deri a into denominator plus b into denominator plus का सी, ठीक है। एक छोटा सा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
क्या हमारे पास है? ये किस फॉर्म का है? ये इस फॉर्म का मैं पूरा नहीं करूँगा, बस जहाँ तक कि सॉल्व हो जाए। ये न्यूमरेटर को क्या लोगे तुम? सिंप्लीफाई करके छोड़ दूँगा। न्यूमरेटर क्या हमारे पास? Three cos x plus two है ना? इसको हम क्या लिखेंगे? हम्म, इसको ये किस फॉर्म का है? इस फॉर्म का है। इसको हम क्या लिखेंगे? ए की जगह चलो ए लैम्डा मान लिया, ए इंटू डिनोमिनेटर क्या है हमारे पास? Sine x plus two cos x, two cos x plus three into denominator मान लिया, प्लस लैम्डा के बाद म्यू मान लेते हैं into derivative of denominator, derivative of denominator, denominator क्या है? Sine x plus two cos x plus का थ्री प्लस न्यू मान लिया हमने, ठीक है, प्लस का सी मानते हैं ना। यहाँ पे ए बी सी को हमने क्या बोला? लैम्डा, म्यू और न्यू। अब यहाँ पे ये थ्री कॉस एक्स हो गया, प्लस का टू हो गया, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? लैम्डा, ये हो जाएगा हमारे पास sine x plus two cos x, two cos x plus का थ्री, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? प्लस म्यू, साइन एक्स का derivative cos x, cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, तो minus two sine x, three का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? थ्री का डेरिवेटिव हो जाएगा हमारा ज़ीरो और प्लस न्यू। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? लैम्डा, और यहाँ पे साइन एक्स का क्या है? Minus two mu sine x, और यहाँ से क्या हो जाएगा? प्लस कॉस का, कॉस का कॉफिशिएंट क्या होगा? टू लैम्डा, और यहाँ से कॉस का कॉफिशिएंट क्या है? म्यू कॉस एक्स हो जाएगा। और कांस्टेंट टर्म क्या आएगा यहाँ से? यहाँ से कांस्टेंट टर्म आएगा थ्री लैम्डा प्लस न्यू, और यहाँ हमारे पास क्या है? Three cos x plus two, left hand side और राइट हैंड साइड में कॉस के कॉफिशिएंट को, साइन के कॉफिशिएंट को और कांस्टेंट टर्म को इक्वेट कर दो। तो यहाँ पे कॉस का कॉफिशिएंट क्या है? थ्री, और यहाँ पे क्या है? टू लैम्डा प्लस म्यू, एक तो ये मिल गया। साइन का इधर कॉफिशिएंट ज़ीरो है, साइन का टर्म ही नहीं है तो साइन का कॉफिशिएंट ज़ीरो है, तो यहाँ पे साइन का कॉफिशिएंट क्या है? लैम्डा माइनस टू म्यू, ये हो जाएगा ज़ीरो। उसके बाद राइट हैंड साइड में क्या है? थ्री लैम्डा प्लस न्यू और कांस्टेंट क्या हमारा टू, तो यहाँ से टू आ जाएगा। तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, सॉल्व हो जाएगा। तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल सॉल्व। इसे सॉल्व कर लेना, तो सॉल्व करोगे तो तुम्हें लैम्डा का वैल्यू आ जाएगा सिक्स बाई फाइव, म्यू का वैल्यू आ जाएगा तुम्हें three by five and nu का वैल्यू आ जाएगा तुम्हें minus eight by five. Solve कर लेना। अब हमारे पास इंटीग्रल क्या है? लैम्डा, न्यूमरेटर को हमने क्या माना था? न्यूमरेटर को हमने ये माना था, ये है ना न्यूमरेटर हमारा, इसको हमने कॉपी किया और यहाँ ला के पेस्ट कर दिया। ये था बच्चे हमारा न्यूमरेटर, ठीक है।
और यहाँ पे क्या है, डिनोमिनेटर क्या है हमारे पास, denominator sine x plus two cos x plus three, sine x plus two cos x plus three, two cos x plus का थ्री, और ये आ जाएगा डी एक्स। तो इसका वैल्यू पुट कर दो सबका, तो बस यहाँ पे क्या लिखोगे तुम, put the value of lambda, mu and nu and evaluate yourself. Yourself डालोगे, इंटीग्रल जो होगा बहुत आसान में कन्वर्ट हो जाएगा, देख लेना, सॉल्व कर लेना। अब इसको देख लेते हैं हम लोग, ये क्या बोल रहा है हमारे पास। सबसे पहले इसको ऊपर ले जाते हैं, थोड़ा और ऊपर, यहाँ पे। ये टाइप फोर में क्या है, टाइप फोर में देखो न्यूमरेटर में अगर x square minus one upon x to the power four plus के एक्स स्क्वायर प्लस वन ऐसा हो तो हम क्या करते हैं कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करते हैं। बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर पावर है, डिनोमिनेटर में क्या है, x to the power four power है। तो हाईएस्ट पावर की बात करें तो न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर और डिनोमिनेटर में x to the power four, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को तुम एक्स स्क्वायर से डिवाइड करो। उसके बाद क्या करो, ये वाला टर्म बना लो, इसको टी मान लो, सॉल्व हो जाएगा। अब जैसे ये क्वेश्चन में देखो, सबसे पहले हमने क्या किया कि न्यूमरेटर से माइनस कॉमन लिया, तो ये क्या हो गया x square minus one upon x to the power four plus x square plus one d x, ऐसे हो गया ना, x square plus one d x. अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मैंने एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया तो क्या हो जाएगा, one minus one upon x square upon ये क्या हो जाएगा, x square plus one plus one upon x square d x, ऐसे कन्वर्ट हो गया। अब ये क्या हो जाएगा, माइनस, ये हो जाएगा one minus one upon x square upon ये एक्स स्क्वायर, चलो एक बार लिख लेता हूँ, one upon x square plus का वन डी एक्स। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, minus one minus one upon x square, ये ऑलरेडी ऐसा कराया भी जा चुका है। यहाँ पे माइनस है ना तो x plus one upon x के फॉर्म में रखेंगे, और यहाँ पे प्लस है तो माइनस टू प्लस वन ऐसे लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, one minus one upon x square, ये क्या होगा x plus one upon x का whole square minus one d x. अब तुम क्या करोगे, x plus one upon x को टी मान लो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, one minus one upon x square d x क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या मिला, minus one minus x square d x, ये वाला जो टर्म है ना और ये टर्म मिला के डी टी हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर माइनस वन। अब ये तो हो गया x square minus a square के फॉर्म में, तो minus one upon two a, a का काम क्या कर रहा है वन, लॉग एक्स का काम क्या कर रहा है टी, तो t minus one upon t plus one plus का सी, तो ये क्या हो जाएगा minus one upon two log, और टी क्या हमने माना है टी माना है हमने x plus one upon x, तो ये हो जाएगा x plus one upon x minus one upon x plus one upon x plus का वन प्लस का सी, तो ये हो गया minus one upon two log of mod of, ये हो जाएगा x square minus x plus one upon x square plus x plus one plus का सी, ये आंसर हो गया। बच्चों बात को सुनो ध्यान से, अभी मैंने ना तीन वीडियो लेक्चर हमारा हो गया डे नाइन में, और ये सब बताना भी इंपॉर्टेंट था, एक बार रिवीजन कराना भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन मैं डायरेक्ट लेके बताऊंगा, समझ में नहीं आएगा इंटीग्रल में, ठीक है, इसलिए कि हर एक क्वेश्चन में मतलब कौन सा फॉर्म लगेगा वो हमें क्या होता है, वो क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिपेंड करता है कि कौन सा फॉर्म लगेगा। तो मैंने क्या किया है कि अभी ऑलमोस्ट तुम्हें नाइन्टी परसेंट जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्म है जो जेईई मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारे फॉर्म्स करा दिए। इसी में हम लोग का क्या हो गया, आधे आधे घंटे का तीन वीडियो लेक्चर बन गया, ठीक है। तो जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा उसमें मैं कराऊंगा तुम्हें क्या, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कम से कम दस से बारह, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात क्या है कि आपको maxima minima and increasing and decreasing function, अभी हमारा जो एओडी में है ना दो पार्ट बचा हुआ है, एक तो मैक्सिमा मिनिमा इंक्रीजिंग। एओडी में क्या होता है, चार पार्ट होता है ना, एक तो रेट मेजर, रेट मेजर हो गया, उसके बाद टेंजेंट्स एंड नॉर्मल वो भी हो गया हमारा। अब दो पार्ट और बचा हुआ है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग और मैक्सिमा मिनिमा। तो मैक्सिमा मिनिमा और इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, इन्हीं वीडियो लेक्चर के बीच में मैं आपको उसके भी वीडियो बना के सेंड कर दूंगा, मुझे याद है। और रही बात कि इसके इंटीग्रल की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की बात हुई तो तीन वीडियो लेक्चर ऑलरेडी हमारा बन चुका है फर्स्ट डे नाइन में, तो हम लोग क्या करेंगे इसको और ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करेंगे, और हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा, बस हमारा कंप्लीट है ऑलमोस्ट, हमने नाइन्टी परसेंट फॉर्म पढ़ ली, एक दो, एक दो फॉर्म और होगा, उसको करने के बाद हम लोग, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही सॉल्व करेंगे, ठीक है फिर, ओके।